हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका। मैं राजीव सर आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं BYJU'S एग्जाम प्रेप। और जैसे कि पता है कि एक नए टॉपिक के साथ हम लोग फिर हाजिर हो गए हैं। बहुत ही बेहतरीन टॉपिक का आज डिस्कस करने वाले हैं, निकनेम्स। तो बिल्कुल निकनेम्स आज डिस्कस करने वाले हैं। तो कैसे हैं आप सभी लोग, जल्दी से जल्दी सेशन को ज्वाइन कर लीजिए और जितने लोग सेशन को ज्वाइन कर लिए हैं वो जल्दी से जल्दी क्लास के लिंक को शेयर कर दीजिए। चलिए तो बिल्कुल हम देखेंगे यहाँ पे आ, कि आज जो टॉपिक करने वाले बहुत बेहतरीन टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। तो बिल्कुल समय ना गवाते हुए बिल्कुल हम अपने मुद्दे पर आते हैं। अगर आप चाहते हो तो आप हमें BYJU'S exam prep application download करके आप हमें सर्च करके फॉलो भी कर सकते हो और आप हमारी paid plus free classes avail कर सकते हो, जहां पे आपको बहुत ही अच्छे कंटेंट्स एक बेस्ट तरीके से जो है प्रोवाइड किया जाता है। यानी कि अगर हम बात करें जो कोर्सेस आपको किया जाता है, हमारे जैसे और भी बहुत सारे फैकल्टीज जो आपको यहाँ पे कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं। तो बिल्कुल एक सब्सक्रिप्शन जहाँ पे आपको सारे फैकल्टीज के क्लासेस आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। बिल्कुल हम बात कर रहे हैं निकनेम का, और निकनेम में जो पहला सवाल है बहुत ही बेहतरीन सवाल है, मिस्टर क्लीन के नाम से कौन जाने जाते हैं? Who is known as mister clean? तो बिल्कुल दिल थाम के बैठिए, आपके पास चार ऑप्शन है, वरुण गांधी, राजीव गांधी, राहुल गांधी या जवाहरलाल नेहरू। हम देख पा रहे हैं बहुत सारे लोग यहाँ पे जवाब दे रहे हैं और जितने लोगों का यहाँ जवाब, जितने लोगों का यहाँ जवाब कौन सा होगा, तो बिल्कुल कुछ लोग वरुण गांधी को सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ राजीव गांधी। पर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कि ये निकनेम, यह निकनेम जिसका है वो नहीं वरुण गांधी होंगे, ना राहुल गांधी होंगे, ना जवाहरलाल नेहरू, ये हमारे हैं राजीव गांधी जी। अब राजीव गांधी इसका राइट आंसर है। अब बात करते हैं यहाँ पे कि राजीव गांधी के अलावा और कौन कौन प्रधानमंत्री रहे हैं अभी तक भारत में। तो बिल्कुल जवाहरलाल नेहरू से ये सिलसिला स्टार्ट हुआ और एट प्रेजेंट हमारे अभी मोदी जी यानी नरेंद्र मोदी जी जो अभी एट प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर है। तो यानी इस क्रम में बहुत सारे कार्यवाहक यानी कार्यवाहक प्रधानमंत्री और बाकी तो आप देख ही रहो परमानेंट यानी लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह, राजीव गांधी, विश्वनाथ प्रताप सिंह, चंद्रशेखर आजाद, पीवी नरसिम्हा राव, अटल बिहारी वाजपेयी, एच डी देवगौड़ा, इंद्र कुमार गुजराल, फिर Atal Bihari Vajpayee, then now Manmohan Singh and finally अभी एट, एट प्रेजेंट नरेंद्र मोदी अभी हमारे प्रधानमंत्री है। चलिए अगला प्रधानमंत्री के बारे में आपको बता दें, इसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 75 में है और ये देश का यानी पीएम भारत का वास्तविक कार्यकारी प्रमुख होता है और वह मंत्री परिषद का भी प्रमुख होता है। ये बात याद रखिए, अगर कोई बंदा अगर प्रधानमंत्री बनना चाहता है तो उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, उसे भारत का नागरिक होना चाहिए, साथ ही साथ 25 वर्ष की आयु कम से कम कंप्लीट कर चुका होना चाहिए और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का जो है एमपीज का होना चाहिए, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी लोकसभा या राज्यसभा का एक मेंबर होना चाहिए। अब आगे की बात करें, कोई भी जो है do not hold any office of profit, किसी भी लाभप्रद कार्यालय पे कार्य नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा व्यक्ति है तो वो बिल्कुल एलिजिबल है आपके प्रधानमंत्री पोस्ट के लिए। चलिए अगला है शास्त्री जी के नाम से कौन जाने जाते हैं, who is known as Shastri ji. और आपके पास ऑप्शन है लाल बहादुर शास्त्री, लाला भीम शास्त्री, लालू बहादुर शास्त्री या नॉन ऑफ these. अब आपके चेहरे पे मुस्कान है कि सर ये लाला और लाल, लाला और लालू, तो बिल्कुल यहाँ पे अगर आप थोड़े से कंफ्यूज हो रहे होंगे कि सर लाला भीम कहाँ से आ गया, ये भीम अगर ना होता तो थोड़ा कंफ्यूज हो सकता था, ये तो बिल्कुल एलिमिनेट हो जाता। और ये लालू की हम बात नहीं कर रहे, लालू यादव तो अभी बिहार के एक सक्रिय नेता है तो उनकी बात यहाँ नहीं हो रही है, यहाँ बात हो रही है Lal Bahadur Shastri. Option number A is the right answer. आइए इसके ऊपर और भी एडिशनल क्वेश्चन जो बनते हैं वो भी देखें। क्वेश्चन आ सकता है कि लाल बहादुर शास्त्री जो है when was Lal Bahadur Shastri sworn is in as a prime minister of India, कब वो बने, which was Lal Bahadur Shastri parties when he was prime minister, when was Lal Bahadur Shastri born, which society did Lal Bahadur Shastri join, from which institute did Lal Bahadur Shastri get the title Shastri, and then finally which slogan is uh, attributed to Lal Bahadur Shastri, when did Lal Bahadur Shastri become home minister of India, and the finally where did Lal Bahadur Shastri die. तो ये जितने एट टाइप के अलग अलग क्वेश्चंस है लाल बहादुर शास्त्री जी के ऊपर, वो सारे यहाँ पे आपका आज क्लियर होगा। बिल्कुल आप देख सकते हो फर्स्ट का ऑप्शन है, आंसर है ninth of June 1964। Second Congress से बिलोंग करते हैं, इनका जन्म 2 अक्टूबर 1904 मुगलसराय में हुआ था। सर्वेंट ऑफ पीपल सोसाइटी के मेंबर थे, काशी विद्यापीठ और जय जवान जय किसान का नारा दिए। 1961 यानी ताशकंद में इनका निधन हुआ। आगे की बात करते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन है भारत की कोकिला के नाम से कौन जाने जाते हैं, who is known as a nightingale of India. बिल्कुल एनी बेसेंट, सरोजिनी नायडू, विजय लक्ष्मी पंडित और नन ऑफ these में आपके मन में थोड़ा संकोच होगा कि सर ये एनी बेसेंट वही है जो first female president of Indian National Congress, बिल्कुल ये वही जी है, तो हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं। तो uh, क्या हम विजय लक्ष्मी पंडित की बात करें? नहीं, तो इसका राइट आंसर होगा सरोजिनी नायडू। जितने लोगों ने सरोजिनी नायडू जवाब दिया वो बिल्कुल सही है। इनके ऊपर भी आप देख सकते हो अलग अलग सात प्रकार के सवाल है। सरोजिनी नायडू जन्म कहाँ पे ली हुई, उनका ओरिजिनल नेम क्या है, वो किस जगह, वो कब जन्म ली थी, वो इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट कब बनी, वो मरी कब, वो कहाँ पे मरी और वो गवर्नर कब रही थी। तो ये सारे क्वेश्चंस का आंसर आप देख सकते हो। फर्स्ट का थर्टीन फरवरी 1879, दूसरा उसका रियल नेम सरोजिनी चट्टोपाध्याय था, हैदराबाद में जन्म लिया था। सरोजिनी नायडू की बात करें, ये फर्स्ट इंडियन वुमेन जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के चेयरमैन बनी थी। लखनऊ दो मार्च उन्नीस सौ उनचास को इनका निधन हो गया और ये पहली गवर्नर थी आगरा और अवध की उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनचास तक। तो ये जितने सारे एडिशनल फैक्ट आपको जो सवाल एग्जाम में आ सकते हैं वो सारे यहाँ पे आपके सामने मेंशन है। चलिए अगला सवाल देखते हैं।
लिटिल मास्टर के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो बिल्कुल लिटिल मास्टर के नाम से आप तो अक्सर आपके जुबा पे सचिन तेंदुलकर आता है। तो बिल्कुल अगर यहाँ पे कहीं ऐसा ऑप्शन होता सुनील गावस्कर और सचिन तेंदुलकर तो हो जाते आप यहाँ कंफ्यूज, और यहाँ बोथ ए एंड बी तो यहाँ हो जाते कंफ्यूज। क्यों? क्योंकि आप तो डायरेक्टली सचिन तेंदुलकर को क्लिक करते। अधिकांश लोग यहाँ सचिन तेंदुलकर क्लिक करेंगे, पर आप शायद नहीं जानते हो कि सुनील गावस्कर को भी हम लिटिल मास्टर के नाम से बुलाते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Sunil Gavaskar and Sachin Tendulkar. आगे की बात करें, इनके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन है। इन्होंने टेस्ट डेब्यू कब किया, इन्होंने ओडीआई डेब्यू कब किया, इन्होंने एक सीक्वेंस में कितने ओडीआई खेले हैं, इन्होंने टोटल अभी तक कितने ओडीआई मैच खेले हैं, इन इन्होंने जो है अपना फर्स्ट टेस्ट सेंचुरी कब किसके अगेंस्ट किया, इनके कोच का नाम क्या है, इन्हें यूनिसेफ में ब्रांड एम्बेसडर कब बनाया गया था, इनको अर्जुन अवार्ड कब मिला, इनको भारत रत्न अवार्ड कब मिला। तो ऐसे बहुत सारे एडिशनल फैक्ट जो सचिन तेंदुलकर के ऊपर क्वेश्चन आ सकते हैं, उन सभी के आंसर यहाँ पे आपके सामने मेंशन है। तो बिल्कुल आप उन सभी आंसर्स को यहाँ पे रीड कर सकते हो और बेहतरीन तरीके से आप अपने प्रिपरेशन को तैयार कर सकते हो। तो बिल्कुल अगर अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया हो तो सेशन को शेयर करो, और सेशन मजा आ रहा है तो लाइक का बटन दबाना ना भूलिएगा। चलिए अगला फैक्ट हम लोग देखते हैं, शहीद आजम के नाम से कौन जाने जाते हैं? Who is known as Shaheed Azam? तो बिल्कुल शहीद आजम के नाम से आपके और हमारे सभी के फेवरेट बिल्कुल कौन? क्या सुखदेव? फेवरेट तो हमारे सभी है, यहाँ पे जितने ही है वो सब हमारे फेवरेट है, वन ऑफ द फेवरेट है। तो क्या सुखदेव होंगे? नहीं, सुखदेव नहीं है। मतलब जब कहते हैं ना कि एक अच्छा और एक दूसरा अच्छा, और जब दो अच्छों में किसी एक अच्छा को चुनना हो तो बड़ा कंफ्यूजन होता है। पर यहाँ पे तो सीधा निकनेम पूछा गया है, तो यहाँ किसी को चूज करने की बात ही नहीं हुई है। यहाँ पे बात हुई है कि शहीद आजम नाम से किन्हें बुलाते हैं, तो हम भगत सिंह को बुलाते हैं। भगत सिंह के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आप देख सकते हो, आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा कि भगत सिंह के ऊपर by which name Bhagat Singh is often referred to, what is the birth place, birth place क्या है, देन उनका वो कॉलेज, विच कॉलेज, कौन से कॉलेज वो जाते थे, <clears throat> देन उनके पापा और उनके चाचा कौन से पार्टी के मेंबर थे, देन उनकी माता का नाम क्या था, फिर वो <clears throat> वो अपने साथ अपने गुरु का फोटो लेके घूमते थे, उनकी नाम, उनका नाम क्या था, ऐसे बहुत सारी चीज़, वो कहाँ कब जन्म लिए थे, किस केस में उनको फांसी की सज़ा दी गई थी, ऐसे सारे फैक्ट्स आप देख सकते हो। यहाँ पे 16 प्रकार के भगत सिंह जी के ऊपर जो क्वेश्चंस बनते हैं उन सभी का जवाब आपके स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे मेंशन है। यानी कि 16 टाइप के भगत सिंह के जी के ऊपर जो क्वेश्चंस बनते हैं वो यहाँ मेंशन है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आ रही होगी कि सर एक सवाल आपने बताया, पर उस एक सवाल को देखिए आपने कैसे कितने बेहतरीन तरीके से 16 सवाल के साथ रिलेट कर दिया। यानी इन 16 सवाल को अगर हम पढ़ने जाए तो कम से कम ना करके अगर दो मिनट भी लगे तो आधे घंटे का समय तो लग ही जाएगा, 32 मिनट्स। पर आप देखो वो 32 मिनट्स यानी कि हम 32 मिनट्स ना लेके थ्री प्लस टू यानी 5 मिनट्स में ही, 5 से भी कम मिनट्स में हमने उन सारे सोलह क्वेश्चंस को देख लिया। यानी ये जितने सारे सोलह क्वेश्चंस है, ये सारे क्वेश्चंस को हम लोगों ने यहाँ पे देखा। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, मास्टर ब्लास्टर के नाम से कौन जाने जाते हैं? बिल्कुल ये वही जाने जाते हैं जो अभी थोड़ी देर पहले आए थे, तो बिल्कुल कौन आए थे? रिकी पॉन्टिंग साहब ना, कपिल देव नहीं, विवियन रिचर्ड्स। अब देखो सवाल यहाँ फिर से वही है, मास्टर ब्लास्टर सिर्फ सचिन तेंदुलकर जी को नहीं बोला जाता है, विवियन रिचर्ड्स को भी बोला जाता है, ये बात याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, महबूब ए इलाही के नाम से कौन जाने जाते हैं? Sheikh Nizamuddin Auliya, Khwaja Moinuddin Chishti, none of these, all of these, who is known as Mehboob e Ilahi. बहुत ही प्यारा सा सवाल है और देखते हैं इस प्यारे से सवाल का जवाब सबसे पहले कौन देता है, महबूब इलाही। तो बिल्कुल यहाँ पे बहुत सारे लोग जवाब दे रहे हैं और इस सवाल का जो राइट आंसर होगा वो है option number A, mean Sheikh Nizamuddin Auliya को हम महबूब ए इलाही के नाम से बुलाते हैं। बेहतरीन सवाल और बहुत सारे लोगों ने इसका दिया है राइट आंसर। चलिए अगला है एंग्री यंग मैन। बिल्कुल कहते हैं ना रिश्ते में तो हम तुम्हारे, इनके एक one of the favourite dialogue है। अब बोलो किनका है? धर्मेंद्र का, राजेश खन्ना जी का, अमिताभ बच्चन जी का या देवानंद जी का। तो बिल्कुल एंग्री यंग मैन के नाम से हम किन्हें बुलाते हैं। बिल्कुल बहुत सारे लोगों का ये फेवरेट भी होगा। किस किस का ये जो है एक्टर है one of the favourite actor, जल्दी से कमेंट बॉक्स पे बताइए कि हाँ सर ये एक्टर हमारे फेवरेट है, और अगर ये नहीं है तो कौन है आपका फेवरेट एक्टर, उनके भी नाम को आपको बताना है। यहाँ पे एंग्री यंग मैन का राइट आंसर होने वाला है अमिताभ बच्चन। तो अमिताभ बच्चन साहब बिल्कुल सही जवाब है। अब आप थोड़े संकोच में होंगे कि सर बहुत सारे निकनेम होते हैं सेलिब्रिटीज के ऊपर, क्या आप सभी अवेलेबल करवा सकते हो? बिल्कुल एक पीडीएफ में आपको सारा डेटा अवेलेबल करवा रहे हैं। यहाँ महात्मा गांधी हो, खान अब्दुल गफ्फार खान हो, दादा भाई नौरोजी हो या वाल्मीकि हो, इनको किन नामों से बुलाया जाता था, क्योंकि आज का हमारा सेशन है निकनेम और सारे निकनेम आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, चाहे वो लाल बहादुर शास्त्री को मैन ऑफ पीस कहा जाए या सलीम अली को बर्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाए या जवाहरलाल नेहरू को चाचा जी या पंडित जी कहा जाए या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न या जात शत्रु कहा जाए या राजा राम मोहन राय को मॉर्निंग स्टार ऑफ इंडिया कहा जाए या दयानंद सरस्वती को मार्टिन लूथर ऑफ इंडिया। तो ऐसे बहुत सारे नाम आप देख सकते हो, या Mother Teresa, Subhash Chandra Bose, Shankaracharya, Sardar Vallabh Bhai Patel, P D Usha, Rabindranath Tagore, Bankim Chandra Chattopadhyay, Sarat Chandra Chattopadhyay, Lord Buddha, Chanakya, Dhyan Chand, Sarojini Naidu, Lata Mangeshkar, Chandrashekhar, Sunil Gavaskar, Kapil Dev, Sourav Ganguly, Sachin Tendulkar, Milkha Singh जिसे फ्लाइंग सिंह भी कहा जाता है, सैयद बंधु, इंदिरा गांधी, टी प्रकाशम, आशुतोष मुखर्जी, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, डॉक्टर श्री कृष्णा सिंह, जैनुल आबिदीन, सी एन अन्नादुराई, जगजीवन राम, शेख मुजीबुर रहमान, भगत सिंह या लाला लाजपत राय या फिर सॉरी लाल बाल पाल या फिर डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह या Chakravarti Rajagopalachari, C F Andrews, Chittaranjan Das, Yatindra Mohan Sen Gupta, Ravishankar Maharaj, Lord Ripon, Tushar Kanti Ghosh, Dhundiraj Govind Phalke, M S Golwalkar, Karpoori Thakur, Syed Bandhu, K V Puttappa, या टीपू सुल्तान, समुद्रगुप्त, अमीर खुसरो, बाबर या शाहजहां या मोहम्मद बिन तुगलक या मोहम्मद अली जिन्नाह या पुरुषोत्तम दास टंडन या महाकवि कालिदास या फिर हो चिंग मिन या एम एस गोलवालकर या जयप्रकाश नारायण या जगजीवन राम। जितने सारे नाम आपने देखा इन सब का निकनेम आपके स्क्रीन के ऊपर है। जैसे जगजीवन राम को हम बाबूजी कहते हैं, वैसे हर एक के नाम के साथ उनका निकनेम मेंशन था। तो I hope आपको मजा आ रहा होगा, तो बिल्कुल लाइक वाला बटन को ना भूलिएगा। अगला सवाल, ब्लैक गांधी के नाम से हम कौन किसको जानते हैं? तो ब्लैक गांधी के नाम से हम किन्हें बुलाते हैं? Rahul Gandhi, Martin Luther King Junior, Zainul Abidin या सवार सावरकर। तो बिल्कुल यहाँ पे आप देख सकते हो इसका राइट आंसर क्या होगा, who is known as a black Gandhi. बिल्कुल राहुल गांधी नहीं होंगे, ना जुनेल आबिदीन होंगे, ना सावरकर होंगे। ये राइट आंसर होगा Martin Luther King Junior is the right answer, बिल्कुल राइट आंसर है। अगला है मैसूर का शेर के नाम से कौन जाना जाता है? किसे हम मैसूर का शेर कहते हैं? लायन ऑफ मैसूर कहते हैं। अमीर खुसरो, टीपू सुल्तान, अकबर या नन ऑफ these. तो बिल्कुल हम इन्हें बुलाते हैं किन्हें? तो हम बुलाते हैं यहाँ पे टीपू सुल्तान। ये एक्चुअली थोड़ा स्लाइड का इशू हो रहा है, डबल क्लिक हो जा रहा है, ठीक है। तो ये जो है मैसूर ऑफ से, मैसूर का शेर जो है हम टीपू सुल्तान को बुलाते हैं। तो बिल्कुल ये सेशन कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स पे जवाब भी दीजिएगा। भारत का मैक्योवली के नाम से किन्हें बुलाया जाता है? तो भारत का मैक्योवली जो किन्हें बुलाया जाता है, तो बिल्कुल यहाँ पे हम देख सकते हैं चाणक्य को बुलाया जाता है। चाणक्य इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगले सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, भारत का नेपोलियन के नाम से कौन जाने जाते हैं? समुद्रगुप्त, कालिदास, ध्यानचंद या क्लाइव लॉयड। तो अगर हम बात करें यहाँ पे तो अगर हम बात करें तो भारत का नेपोलियन हम समुद्रगुप्त को कहते हैं। समुद्रगुप्त के बारे में एडिशनल फैक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है। अगला फैक्ट है भारत का शेक्सपियर के नाम से कौन जाने जाते हैं? कालिदास, ध्यानचंद, क्लाइव लॉयड, महात्मा गांधी। तो बिल्कुल भारत का जो है शेक्सपियर हम कालिदास को बुलाते हैं। Kalidas is the right answer. Then now next question, hockey का जादूगर किसे कहते हैं? तो बिल्कुल सभी को पता होना चाहिए, कालिदास जी तो नहीं होंगे, ना ही मिल्खा सिंह होंगे, ठीक है, ये तो फ्लाइंग सिख थे, नहीं क्लाइव लॉयड होगा, नहीं कालिदास होंगे, ना मिल्खा सिंह होंगे। ये राइट आंसर है Dhyanchand. Option number B is our right answer. अगला सवाल, लख बख्श के नाम से कौन जाने जाते हैं? बिल्कुल जो लाखों का दान करते थे, जो चांद सा सुंदर जिनका चेहरा था और जिन्हें कुरान खान भी कहा जाता था क्योंकि उन्हें कुरान पढ़ने का शौक था, वो कोई और नहीं कुतुबुद्दीन ऐबक थे, ना कि आपके अकबर, ना कि आपके मोहम्मद बिन तुगलक और ना कि आपके औरंगजेब। तो बिल्कुल आपने देखा ये बेहतरीन, ये बेहतरीन जो है निकनेम्स कैसा लगा आपको, आप बताएंगे कमेंट बॉक्स पे। बाकी अगर हम बात करें मोहम्मद जो है कुतुबुद्दीन ऐबक का, ये गौरी का गुलाम था और गुलामों को यहाँ पे बदंगा कहा जाता था। इसे लख बख्श और कुरान खान की भी उपाधि दी गई थी। 24 जून बारह को इन्होंने अपना राज्याभिषेक लाहौर में करवाया था। साथ ही साथ आपको बता दें इनके बाद इनका शासन आया उनके पुत्र आरम शाह का, फिर इनके जो है दामाद इल्तुतमिश और इल्तुतमिश के पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज, देन बाद में रजिया सुल्तान, बहराम शाह, अलाउद्दीन मसूद, नसरुद्दीन महसूद और फिर बलबन, फिर मुइज़ मुइजुद्दीन कैकाबाद, समुद्दीन कैमूर, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, फिर अलाउद्दीन खिलजी, मुबारक खान और खुसरो खां। इस तरह आप देख सकते हो कि लगभग 1206 से लेकर 1320 तक यहाँ पे स्लैब डायनेस्टी यानी ममलूक डायनेस्टी और खिलजी डायनेस्टी का पूरा इतिहास आपके सामने मेंशन है। आई होप आपको ये आज की क्लास बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो शेयर करना ना भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ और लाइक का बटन भी जरूर दबाइएगा। साथ ही आपको बता दें अगर आप हमारे पेड बैचेस को परचेज करते हैं तो ये सारे सारे दिग्गज फैकल्टीज आप देख सकते हो, एक्सपीरियंस भी देख सकते हो कि 15 ईयर एक्सपीरियंस, UPSC CSC interview 2017, यानी कि अगर आप पेड कर चुके ऐसे सारे फैकल्टीज आपके लिए यहाँ पे वो कंटेंट प्रोवाइड करेंगे, वो मार्गदर्शक बनेंगे जिससे आप अपनी मंजिल को आसानी से छू सकते हैं। तो बिल्कुल ये सब कैसे होगा, ये सब हमारे पेड बैचेस यानी ऑनलाइन क्लासरूम प्रोग्राम से के तहत हो सकता है। अब अगर आगे की बात करें तो ये जितने सारे फैकल्टीज आप देख रहे हैं ये सभी आपको यहाँ पे गाइड करेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, आपको BYJU'S एग्जाम प्रेप में जाकर ऐप डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, या फिर आप वेबसाइट BYJU'S एग्जाम प्रेप का जाना है, कैटेगरी में स्टेट एग्जाम्स को करना है और आप अपने जो भी एग्जाम्स की तैयारी करते हो उस एग्जाम को सेलेक्ट करके आपको ऑनलाइन क्लासरूम प्रोग्राम को परचेज करना है। यहाँ पे ऑनलाइन क्लासेस, देन आपको यहाँ लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस दोनों ही मिलेंगे, अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज मिलेगा, फ्री क्विजेस मिलेंगे, फ्री वीडियोस मिलेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे, जो क्लासेस होगी वो टॉप फैकल्टीज द्वारा दिया जाएगा, comprehensive study material design by expert, साथ ही साथ डेली स्टडी प्लान्स होंगे, लेटेस्ट पैटर्न टेस्ट सीरीज होगा, 100% डाउट रेजोल्यूशन होगा, report card with in depth analysis on current performance level. तो जब ये सारा कुछ अगर आपको मिलेगा तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को आपके अंदर एक ग्रोथ खुद से फील होगा और ये ग्रोथ आपको आपके एग्जाम क्रैक करने के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। अगर आप हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ना चाहते हैं तो हमारे साथ टेलीग्राम में भी जुड़ सकते हैं। आपको जो भी क्लासेस का या जो भी ऑफर्स का जानकारी हमेशा बीच-बीच में आपको यहाँ मिलता रहेगा। आप स्टेट PCS या फिर अपने स्टेट्स स्पेसिफिक स्पेसिफिक टेलीग्राम चैनल में या ग्रुप में जुड़ सकते हो। तो आज का सेशन कैसा लगा, तो बिल्कुल हमारे साथ बने रहिए। अगर आप अगर आप चैनल में नए हो तो BYJU'S एग्जाम प्रेप जो है जो हमारे स्टेट PCS यूट्यूब चैनल या फिर आप जिस यूट्यूब चैनल में देख रहे हो तो आप उस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करना ना भूलिएगा। तो बिल्कुल जय हिंद के साथ आज हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। थैंक यू, आज के लिए इतना ही। ओके।